रियाज अटारी राजिस्थान में भारती जन्ता पार्टी के कद्दावर नेता पूर्व ग्रह मंत्री राज्य के गुलाब चंद कटारिया जी के अनेक कारिक्रमों में शामिल होते थे वो तस्वीरें आप सब के सामने आपको दी जाएंगे फिर जब हमने रिशर्च की क्योंकि कारिक्रम में तो बस इतना ही बताया गया था तो जब रिशर्च की तो फेस्बुक पर भारती जन्ता पार्टी के Minorities प्रकोष्ट के नेता इर्शाद चैनवाला 30 नवंबर 2018 आज से चार साल पहने फेस्बुक पोश्ट पर वो और एक और नेता है मुहम्मद ताहिर जो अब लापता है जिनका मोबाइल भी बंद है जब से ये हत्याकान हुआ तब से वोला पता है तो इर्शाद चैनवाला और मुहम्मद ताहिर मुहम्मद ताहिर के तीन फरवरी 2018 27 अक्टूबर 2019 और 10 अगस्ट 2021 28 नवंबर 2019 के पोश्ट हम लोगों ने स्टडी किये उसका अध्याइन किया अब अटारी जो है रियाज अटारी उम्रा करके वहां से कुछ पोस्ट डालते हैं फोटो डालते हैं और उसमें बड़े स्पश्ट तोर पे यह भारती जन्ता पार्टी के नेता मैं पढ़के बताता हूँ उन्होंने क्या पोस्ट डाला क्योंकि हमारी ये स्क्रीन अभी नहीं चल पारी आपके वाटसाइप ग्रूप में विनीज जी डाल रहे हैं ये हमारे बीजेपी कारेकरता उदेपुर राजिस्थान के रियाज अटारी भाईजान ने हमारे वतन हिंदुस्तान में अमनों अमन के लिए दुआओं कर अल्ला हमारे हिंद को सलामत रखे आमीन ये पोस्ट डाली है मुहम्मद ताहिर भाजपा के कारेकरता है मुहम्मद तामीन ताहिर कह रहे हैं रियाज अटारी के लिए कि ये हमारे भाजपा, उदेपूर भाजपा के कारेकरता, रियाज अटारी, उम्रा करने गए और देश में अमनों अमन की दुआ मंगी, इससे ज़ादा स्वष्ट क्या हो सकता है, भारती जनता पार्टी का कारेकरता, रियाज अटारी, गुलाप चंद कटारिया, गुर्व ग्रह मंत्री के कारेकरमों में लगातार शामिल होता है, भारती जनता पार्टी के स्थानिय नेता, अपनी फेस्बुक पोस्ट में रियाज भाई, हमारे भारती जनता पार्टी के कारेकरता, रियाज भाई, कहकर संबोधित करते हैं, ये चल क्या रहा है इस देश में, माज कैसे पहुंचा डिएसपी दविंदर सिंग का नाम हम सब जानते हैं उसको चुपचाप से नौकरी से बाहर कर दिया को इंक्वारी की राष्ट्र हित्मे नहीं है इसके खिलाफ इंक्वारी करना आपको याद है क्या हो रहा है इस देश में कौन करवार आएगे सब एक के बाद एक दुरघटनाएं होती हैं एक के बाद एक हमले होते हैं और सवाल कोई जवाब नहीं कोई उत्तर नहीं प्रधान मंत्री चुप ग्रह मंत्री चुप इन तस्वीरों के बाद और ये बड़े महतुपूर्ट थे हम सबके सामने आए हैं आप सोचिए अगर ये सिर्फ तस्वीर होती है तो चलिए हम सोचते कि किसी सामाजिक कारेकरम की तस्वीरे होंगी होती है राजने तिक दलों की निताओं की लेकिन ये फेस्बुक चनहया लाल का हत्यारा आतंकी रियाज अटारी भारतिय जनता पार्टी का सख्रिय सदस्य है आज सूर्यास तक हम उम्मीद करते हैं कि ये तथा कतित राश्वादी पार्टी इस बात का जवाब देगी इस देश को जवाब की इनजार है कल सुप्रीम कोट ने माननी सरोच ने आयले ने कुछ बहुत गंभीर टिपपणियां की थी आज इन तत्यों के उजागर होने के पश्चात उन टिपणियों को फिर से देखना चाहिए और वो टिपणियां सिर्फ एक नुपुर शर्मा के खिलाफ नहीं थी नुपुर शर्मा की सामाजिक पहचान भारती जनता पार्टी से बनी है जब नुपुर शर्मा ने वो अलफाज कहे पैगंबर साहब के खिलाफ तब वो भारती जनता पार्टी की अधिकृत प्रवक्ता थी उसके दस दिन बाद तक नुपुर शर्मा भारती जनता पार्टी की अधिकृत प्रवक्ता थी तो इसलिए अगर माननी सर्वोच नियायले अगर नुपुर शर्मा के लिए कुछ कहता है तो वो टिपणिया भारती जनता पार्टी के लिए है आखिर भारती जनता, पार्टी और उसके नेता और उसके प्रवक्ता पूरे देश में धार्मिक उन्मात का वातावरन बनाने का प्रयास क्यों कर रहे हैं ये सवाल हमारा पहला हमारा दूसरा सवाल क्या प्रधान मंत्री मोधी और ग्रह मंत्री अमिच शाह अब भी भारती जनता पार्टी निताओं द्वारा धार्मिक उन्मात को फैलाने की कोशिशों पर चुप रहेंगे आठ साल में कब बोलते हैं ये लोगों पूरी दुनिया में जाकर पूरी दुनिया भर की बातें करवालो मोदी जी से करते रहेंगे घूमते रहेंगे बोलते रहेंगे विपक्ष को कोसेंगे विदेशों में जाकर और जो इनकी अपनी पार्टी के लोग माफ कीजेगा आतंकी घटनाओं में शामिल हैं इस पर चुप रहेंगे देश चुप नहीं रहने देगा आपको और अगर आप नहीं बोलेंगे तो देश बोलेगा क्या भारती जनता पार्टी अपने प्रवक्ताओं नेताओं के जरीए पूरे देश में आग लगाकर धुरूवी करन करके एक चुनावी फायदा उठाने की कोशिश कर रही है अब तक हम यह सोचते थे कि आप इनको चुना रहे हैं और इतने बड़े शर्यंत्र में भारती जनता पार्टी का एक सक्रिय सदस्य सरेयाम आरोपी है सरेयाम शामिल है आपने सब ने देखा जोहीं उद्यपूर में यहत्त्याकांड हुआ केंद्र ने NIA को यह जांच सौपने की बात की हमारे मुख्यमंत्री ने तुरंथ इसका स्वागत किया हम सब ने इसको स्वीकार किया लेकिन अब यह नए तत्यों के उजागर होने के पश्चात सवाल उठता है और बड़ा गंभीर सवाल उठता है यह हमारा आखिरी सवाल है क्या भारती जन्ता पार्टी की केंद्र की सरकार ने इन ही कारणों से डर कर जल्दबाजी में NIA को यह केस सौपने का निर्णे लिया कारण क्या था यह सवाल एक-एक सवाल बहुत गंभीर है क्योंकि इसमें देश की सुरक्षा देश का एक रहना अखंडता का सवाल आता है और मैंने आपको पुल्वामा का उधारन जान बुच कर दिया आज तक जवाब नहीं मिला है DSP देविंदर सिंग का आज तक माफ कीजेगा मीडिया ने इतना पूछने की भी हिम्मत नहीं की की देविंदर सिंगर के खिलाफ कारवाई क्यों नहीं हो रही क्यों चुपचाप उसको नौकरी से बाहर कर दिया और क्यों उसके ओरडर में है कि देश हित में ये आवशक है कि इनको इनके खिलाफ को इंक्वाईरी नहीं हो वो ओर्डर भी मैं आपको अभी साजा करता हूँ विनीद भाई मैं आपको भेज रहा हूँ वो भी इन से आप साजा करिए गा आपके सवाल इसी मुद्दे पर हों तो ज्यादा अच्छा रहे कॉंग्रेस की बात नहीं है अब देश भारती जनता पार्टी से सपष्टिकरण चाहता है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और अमिर शाह मूँ खोलें यह देश की मांग है यह बहुत गंभीर बात हैं सिर्फ चित्र होना किसी सामाजिक कारिकरम में वो अलग बात होती है वो हो सकता है आप पत्रकार हैं आपके साथ भी कोई लोग चित्र खिचवाते हैं अपना सेलफी खिचवाते हैं यह तो और ज़्यादा गंभीर है कि फेस्बुक पोस्ट पे लिखा जा रहा है कि रियाज अटारी भारती जंता पार्टी उदेपुर के कारे करता उम्रा गए वहां उन्होंने यह सब दुआएं मांगी आज की नहीं है यह पोस्ट दोहजार अठारा उन्निस बीस इकिस की तमाम पोस्ट मैं आपको भेज रहा हूँ यह तो जाच से मालुम होगा लेकिन माफ कीजेगा वोटर की बात नहीं है यहां फेस्बुक पोस्ट पर है रियाज अटारी भारती जंता पार्टी उदेपुर राजिस्थान का सदस्या इससे ज़्यादा सपष्ट और क्या चाते हैं आप और यह कोई आज की पोस्ट नही पोस्ट हैं इसके बाद भी अगर यह सवाल उठता है किसा आप कॉंग्रेस सवाल क्यों उठा रही है तो माफ कीजेगा फिर इस देश में बहुत कुछ गलत हो रहा है अ सबमेदना के बाद आपकी राजिश्रखकार भी चार्ज कर रही है कि आपके बार्जर करेंगे कि जाज करेंगा तो वहां की जांच कैसे होने जारी है या आरोब तक आप सिमित रखेंगे राज़े सम्तार के जरीपे इसको जांच इसको किस कि शांच देश का सवाल है सिर्फ आरोब तक सिमित रखने की तो कोई सवाल ही नहीं उड़ता माननिये मुख्यमंत्री अशोग गहलोजी के संग्यान में यह त जानकारी भी दी जाएगी रही बात NIA की तो हम यह सवाल उठा रहे हैं अब तब नहीं उठाया था तब स्वागत किया था अशोग गहलोजी ने भी और उन्होंने कहा था कि मेरी पुलीस और मेरा प्रशासन NIA को पूरा समर्थन देगा पूरा सयोग देगा और हमने इस मं को छिपाने के लिए लिया था भूलियेगा मत जैनेंद्र जी ये वही गुलाब चंद काटारिया हैं जिनका सोराबुदिन फेक एंकाउंटर में CBI की चार्च शीट में भी दिकराया था हम केंद्र सरकार से तो जाच की मांग नी कर रहे हैं और रही बात जाच की तो जैसा मैंने कहा मुख्यमंत्री अशोग गहलोजी के संग्यान में ये नए तथे आए हैं कानून सम्मत नियम सम्मत क्या कदम उठाएंगे वो आपसे साजा किये जाएंगे बहुत जल्दी